Hello students, welcome to the Nimbus online platform. I hope कि आप सभी सेफ हैं, सुरक्षित हैं। सो, आज के इस पार्ट में वीडियो में हम एक इंपॉर्टेंट चैप्टर कवर करेंगे इकोनॉमिक सर्वे का, and that chapter deals with power sector in Himachal Pradesh. जैसा कि ये भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से भी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं कि आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सा हाइड्रो प्रोजेक्ट किस नदी पे है, कौन सा हाइड्रो प्रोजेक्ट किस ज़िले में है और कौन सा हाइड्रो प्रोजेक्ट ऐसा है जिसको कौन सी एजेंसी जो है ऑपरेट कर रही है। सो, किस हाइड्रो प्रोजेक्ट की जो है वो क्या हाइड्रो पोटेंशियल है। सो हाइड्रो पोटेंशियल के बारे में पूछा जा सकता है, इवन डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे लोकेटेड है, रिवर कौन सी नदी पे बना है, तो इस तरह की चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। सो आइए जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है इस पर्टिकुलर चैप्टर के वो हम डिस्कस करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो आपने सबसे स्टार्टिंग में ध्यान रखना है कि हमारे हिमाचल प्रदेश की एस्टिमेटेड हाइड्रो पोटेंशियल कितनी है, 27,436 megawatt, and out of which 24,000 megawatt is harnessable. And इन सब में से सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपने ध्यान रखना है, जहाँ से सीधा क्वेश्चन बन सकता है एग्जामिनेशन में, uh, कि अभी तक जितने भी सेक्टर्स जो है वो हाइड्रो एनर्जी पे वर्क कर रहे हैं हमारे हिमाचल प्रदेश में, और उन्होंने कितना जो है वो हाइड्रो पोटेंशियल जो है हार्नेस कर लिया है, तो that is ten thousand and thousand and five hundred ninety six megawatt. ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो भी आपको अच्छे से नोट करना है। दस हज़ार पाँच सौ छियानवे megawatt has already been harnessed so far under various sectors. Himachal Pradesh State Electricity Board was constituted on 1st September 1971. ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। Himachal Pradesh state electricity board जो कि हिमाचल प्रदेश के जितने भी अलग अलग टाउन्स हैं, विलेजेस हैं, वहाँ पे अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई प्रोवाइड करता है, that is Himachal Pradesh state electricity board. इनके अंडर भी बहुत सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं और कुछ अभी कमीशन होने को है। सो ये आपने ध्यान रखना है। And it has been recognised as Himachal Pradesh state electricity board limited on fourteen of June 2010। ये भी आपने जो है वो नोट अप करना है। नेक्स्ट बात करते हैं, कुछ ऐसी स्कीम्स हैं, departmental schemes, central sponsored schemes हैं और जिनके बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है। फर्स्ट है Deen Dayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana. This scheme has been launched in launched on 2014। ये इंपॉर्टेंट पार्ट आपने ध्यान रखना है year. And this scheme basically launched in the objective for the electrification of rural household, for the electrification of rural household. And अभी तक जो है वो चार जिलों तक मेनली जो है इस स्कीम के अंडर काम हो चुका है और बाकी अदर डिस्ट्रिक्ट भी कवर की जाएंगी टिल मार्च 2021, जो कि मंथ जो है वो पास हो चुका है। एंड नेक्स्ट आफ्टर दैट जो है इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट स्कीम है, आईपीडीएस जिसे हम कहते हैं। इस स्कीम को भी लॉन्च किया गया था 2014 में और इस स्कीम को लॉन्च करने का मकसद भी यही था कि इस ट्रांसमिशन को स्ट्रेंथन करना है और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स और को भी जो है वो स्ट्रेंथन करना है, साथ साथ में एफिशिएंट मीटरिंग भी मेन इस स्कीम का जो था वो ऑब्जेक्टिव था। और जनवरी ट्वेंटी वन तक जो है वो सभी के सभी ट्वेल्व I P D circles जो है वो इसमें इनको इनके ऊपर जो है काम कंप्लीट हो चुका है। Next, Himachal Pradesh hydro power and renewable power sector development programme, इस पार्ट को, प्रोजेक्ट को जो है वो इनिशिएट किया गया था Himachal Pradesh state electricity board limited and it has been initiated by initiated for the twenty four seven quality, twenty four seven hour quality and reliable power supply in in the thirteen towns of Himachal Pradesh. और बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट इस पार्ट का ये है, इस प्रोजेक्ट का, इस प्रोग्राम का आपने ध्यान रखना है कि इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट किया गया है by the funding of World Bank, मतलब वर्ल्ड बैंक ने फंड जो है वो प्रोवाइड किया है, तो ये आपने ध्यान रखना है। उसके बाद ऐसा scheme for low voltage pockets in Himachal Pradesh, तो जितने भी एरियाज हैं जहाँ पे लो वोल्टेज की जो है प्रॉब्लम्स हैं उनको रिमूव करने के लिए, रेडिकेट करने के लिए स्कीम ये लाई गई है। नाइनटीन ट्वेंटी में जो है इस स्कीम को मेनली लाया गया है, तो ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री रोशनी योजना। मुख्यमंत्री रोशनी योजना, जैसे नाम से आपको थोड़ा आइडिया लग रहा होगा, मेनली स्कीम को जो है मुख्यमंत्री जी ने, हमारे चीफ मिनिस्टर जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हैं जयराम ठाकुर, उन्होंने इसको ट्वेंटी नाइनटीन दो हज़ार उन्नीस बीस की जो बजट स्पीच थी वहाँ पे इस स्कीम को जो है लॉन्च किया था। और इस स्कीम के तहत जो है सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जो है पूरे फैमिली को जो है प्रोवाइड किए जाएंगे, ऐसा हिमाचल हिमाचल प्रदेश की सरकार जो है वो कह रही है। तो आपने इन पार्ट का, इस स्कीम से जो फैक्ट है, इन फैक्ट्स का ध्यान रखना है। आगे बात करेंगे कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो कि अभी कमीशन होने हैं, जो अभी अपनी एग्जीक्यूशन स्टेज पर हैं। अगर हम Himachal Pradesh state electricity board limited की बात करते हैं, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जो कि अभी जिनके ऊपर काम चल रहा है। देखिए साई कोठी स्टेज वन, स्टेज टू और देवी कोठी एंड हेल। देखिए इनकी अगर हम बात करें तो ये सभी प्रोजेक्ट जो हैं वो कहाँ पे हैं, ये हैं आपके पास चंबा में और रिवर बायरा पे जो है ये मेनली आपको मिलेंगे। बायरा जो है फर्दर आपकी जो है वो ये सियूल की ट्रिब्यूटरी है और सियूल फर्दर जो है वो रावी की ट्रिब्यूटरी है। देखिए ये जो भी हाइड्रो प्रोजेक्ट यहाँ पे मेनली इन्होंने इकोनॉमिक सर्वे में डॉक्यूमेंट में मेंशन किए हैं, यहाँ से क्वेश्चन होने आने के काफ़ी चांसेस रहते हैं। और जैसे कि आप प्रीवियस पेपर फॉलो करोगे तो प्रीवियस पेपर में भी आपको क्वेश्चन देखने को मिले हैं कि यहाँ पे हाइड्रो प्रोजेक्ट जो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किए होते हैं उन्हीं से डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाते हैं। आपसे हाइड्रो पोटेंशियल के बारे में पूछा जा सकता है या किसी ऐसे प्रोजेक्ट के बारे में पूछा जा सकता है कि पूछा कि वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और या किस नदी पे है, तो उस एंगल से भी हमको जो है चीज़ों को लेके चलना है, तो आपने ध्यान रखना है। उसके बाद रायसन, देखिए ये है आपके पास न्यू नोगली, टिक्कर एंड कुठार, ये चंबा में है, एंड नोगली एंड रायसन ये कुल्लू में है और आपके पास नोगली जो है शिमला में है, तो इनका आपने यहाँ पे ध्यान रखना है। उसके बाद कुछ प्रोजेक्ट हैं जो कि अभी एग्जीक्यूशन स्टेज पे हैं and through the H P P C L, Himachal Pradesh power corporation limited. और वो कौन कौन से हैं, देखिए त्रिवेणी महादेव के लिए अभी प्रपोजल जो है दिया गया है एंड त्रिवेणी महादेव जो है हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, इसकी पोटेंशियल 78 मेगावाट जो है वो है और ये अपने ध्यान रखना है। देखिए यहाँ से त्रिवेणी महादेव के मैं बात करूँ तो ये वो पॉइंट है जहाँ पे जो है बिनवा आपकी ब्यास से जो है मिलती है, बिनवा एंड ब्यास मर्ज टुगेदर। तो वहाँ पे जैसे ही ये आपका जो है वो ये प्रोजेक्ट है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है। आ, अगर मैं थोड़ा सा रफली सा मैं यहाँ पे ड्रॉ करूँ, अगर आपको मैं बताऊँ, देखिए यहाँ पे अगर बैजनाथ से होते हुए एक बिनवा आती है, बिनवा जो है फर्दर यहाँ पे ब्यास जो है वो फर्दर यहाँ पे एक जगह आती है जहाँ पे कि जयसिंहपुर तहसील में जो है वो एंटर करती है कांगड़ा में, संधोल को छोड़ती है। संधोल आपका यहाँ पे है, कंसिडर्ड टू बी ब्यास। संधोल, संधोल को छोड़ के जो है ये हारसी पतन एक जगह आती है, हारसी पतन, हारसी पतन जो है यहाँ पे जगह आती है जहाँ पे कि कांगड़ा में एंटर करती है और यहाँ पे जयसिंहपुर, जयसिंहपुर तहसील है वहाँ पे एंटर करती है। और साथ में इस तरह मूव करते करते यहाँ पे त्रिवेणी महादेव की ये जगह आती है त्रिवेणी, जहाँ पे ये हाइड्रो प्रोजेक्ट आपको देखने को मिलेगा। और फर्दर फिर ये इस तरह से मूव करते करते लेटर ऑन ये बाउंड्री डिवाइड करती है आपकी हमीरपुर और ब्यास जो है, ब्यास हमीरपुर और कांगड़ा की बाउंड्री जो है डिवाइड करती है। तो इसका आपने यहाँ पे इस तरह से ध्यान रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं कशांग स्टेज फोर हाइड्रो प्रोजेक्ट की। कशांग जो है ट्रिब्यूटरी है, जैसे कि हमने बताया कि सतलुज की ट्रिब्यूटरी है। आई थिंक हमने ट्रिब्यूटरी वाले सेक्शन में जब हमने रिवर सिस्टम पढ़ा था तो हमने इसको डिस्कस किया था। सो आपने कशांग का ध्यान रखना है, Kashang is a tributary of Sutlej. So ये कहाँ पे है? किन्नौर में है और बड़ा खंबा करके है हाइड्रो प्रोजेक्ट है, ये भी आपका किन्नौर में है। तो डिस्ट्रिक्ट्स आपसे पूछी जा सकती हैं कि कशांग जो है वो हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कौन सी जिले में आता है। तो you should know that it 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 came in it comes in district Kinnaur. Next है Jispa dam project and that is of 300 megawatt. अभी ये अपनी एग्जीक्यूशन स्टेज पे है, अभी मतलब इनके ऊपर, अभी ऑपरेट, ऑपरेट नहीं, इनके ऊपर जो है वो बिजली जो है वो नहीं इन्होंने देना भी स्टार्ट किया है, लेकिन अभी तक तो ये इनके ऊपर काम चल रहा है। तो जिस्पा डैम प्रोजेक्ट, जिस्पा आपको पता है कि भागा नदी के किनारे एक टाउन है। अगर मैं जिस्पा की थोड़ी यहाँ पे बात करूँ तो देखिए, अगर मैं रिवर भागा की अगर मैं बात करता हूँ जो कि सूरज ताल से होते आती है, मान लो let it be बड़ा लाचा ला, सो बड़ा लाचा ला से होते हुए ये सूरज ताल है, तो सूरज ताल से होते हुए भागा नदी आ रही है और यहाँ पे एक पॉइंट आता है दैट इज दारचा। तो दारचा में भी एक स्ट्रीम यहाँ पे ऊपर से आती है दैट इज जांस्कर नाला, जांस्कर नाला, एंड यहाँ पे यहाँ से आती है योशी स्ट्रीम जो कि टेम्पोला पास से होके हुए आती है। तो दारचा है, दारचा के बाद फिर आपके पास यहाँ पे एक रिवर भागा चलती रहती है और यहाँ पे एक टाउन आता है दैट इज़ जिस्पा, जो कि आपका जो है राइट साइड को जो है वो भागा के लोकेटेड है Jispa. And then after that फिर आपके पास किलोंग आता है एंड किलोंग के बाद फिर आपके पास तांडी आता है। यहाँ, यहाँ से आपके मान लो चंद्रा आ रही है तो ये पॉइंट जिसको हम बोलेंगे दैट इज़ तांडी, और यहीं पे आसपास है हम बोलेंगे किलोंग। तो ये रफली सा मैंने डिज़ाइन किया एंड देन लेटर ऑन जो है कि टांडी में चंद्रा भागा आपस में मिलते हैं, फिर आपके पास यहाँ पे पट्टन वैली में चिनाब रिवर की फॉर्मेशन करती है।
सो जिस पर डैम प्रोजेक्ट 300 मेगावाट कहाँ पे पूछा जाए तो दैट इज़ लाहौल स्पीति। अगर पूछा जाए कौन सी वैली में है, that is in Bhaga valley. So Bhaga valley ये आपने ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं, कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिनके बारे में भी आपको जानना बहुत ज़रूरी है, कौन सी नदी पे है, कौन से ज़िले में है, और जो कि अभी एच पी पी सी एल जिनके ऊपर काम कर रहा है, हिमाचल प्रदेश पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड। सबसे पहले बात करेंगे इंटीग्रेटेड कशांग। देखिए जैसी बात की Kashang is a tributary of Sutlej, तो 243 मेगावाट का ये है और कहाँ पे है, किन्नौर में है। नेक्स्ट बात करेंगे सैंज की। सैंज जो है नदी है जो कि ब्यास की ट्रिब्यूटरी है और ये लाजी के आसपास सैंज नदी जो है मिलती है और 100 मेगावाट का जो है ये प्रोजेक्ट है। तो कहाँ पे है Sainj, that is hydro project, that is in Kullu district, Sainj valley Kullu. Sabra Kuddu की बात करेंगे। साबरा कुड्डू जो है पब्बर नदी पे बना हुआ एक ये डैम है और काफ़ी पॉपुलर अभी न्यूज़ में भी था। साबरा कुड्डू, आपने ध्यान रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 111 मेगावाट का इसकी हाइड्रो पोटेंशियल है और it this project is expected to be commission by January 2021, जो कि अभी डेट जा चुकी है। And target of generation up to thirty first of, of March 2021। Sabra Kuddu Pabbar में, डिस्ट्रिक्ट शिमला, ये आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद शोंगतंग खरचम, देखिए ये एच एस में I think H S twenty seventeen में 2017 में इसको पूछा गया था। 450 मेगावाट का ये डायरेक्टली फैक्चुअल क्वेश्चन आया था कि कितने मेगावाट का है। Shongtong Karcham that is in district Kinnaur. और खरचम जैसे आपको पता है, हमने डिस्कस किया था पहले भी कि खरचम जो है ये एक ऐसा प्लेस है जहाँ पे रिवर बसपा जो है वो सतलुज में मिलती है, रिवर बसपा सतलुज में मिलती है, तो इसका ध्यान रखेंगे। Shongtong Karcham in district Kinnaur. Chhanju three hydroelectric project in Deothang Chhanju. Chhanju जो है इस बायरा जो है नदी है, बायरा नदी है, उसकी ट्रिब्यूटरी है। अब बायरा जो है फर्दर आपकी सियोल की ट्रिब्यूटरी है। So Chhanju three that is in district Chamba. ये कि रिस्पेक्टिव हाइड्रो पोटेंशियल का भी आप कहीं ना कहीं ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे मेन छंजू से आपने ध्यान रखना है कि फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी जो है has given its consent for financing of for this project. तो मतलब एफडीए आपसे पूछा जाए कि छंजू को कौन जो एजेंसी जो है वो मेनली फंड प्रोवाइड करी है, दैट इज एफडीए। तो एफडीए का आपने यहाँ पे ध्यान रखना है, एफडीए डिस्ट्रिक्ट चंबा। आगे रेणुका जी, रेणुका जी देखिए 40 मेगावाट का ये है, बहुत पॉपुलर है। रेणुका जी डैम प्रोजेक्ट जो है that is project of national importance, because यहाँ इस डैम की वजह से जो है वो जो पानी जो है वो दिल्ली शहर को मिलेगा। सो ये प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, 40 मेगावाट का है। और Renuka ji that is in district Sirmaur, नदी गिरी पे ये बना हुआ प्रोजेक्ट है, गिरी। उसके बाद सुरगानी सुंदला, देखिए ये आपके पास जो है वो चंबा में है और सियूल नदी पे बना हुआ हाइड्रो प्रोजेक्ट है 14 मेगावाट का, तो ये भी आपने ध्यान रखना है। थाना पलाऊ ये आपके पास मंडी में है और ब्यास नदी पे बना हुआ है थाना पलाऊ।
आगे बात करते हैं नाकतन। नाकतन देखिए, नाकतन की हम बात करें 460 मेगावाट का है, इंपॉर्टेंट है। देखिए रिवर पार्वती की मैं यहाँ पे बात करूँगा। पार्वती मान लो आपकी इस तरह से फ्लो कर रही है, जो कि आपके पास दुधोन ग्लेशियर से ग्लेशियर जो है फीड करता है और साथ साथ मानतलाई लेक जो है वो यहाँ से ओरिजिनेट करती है। पार्वती देखिए यहाँ पे दो मेन स्ट्रीम है, एक तो आपके पास यहाँ पे तोश नाला है और आपके पास जो है वो मला, मलाना है, मलाना स्ट्रीम है जो कि जरी के आसपास यहाँ पे मिलती है। और यहाँ पे आपके पास आसपास कसोल भी है और यहाँ पे आपके पास यहाँ पे मणिकरण भी है। सो, जो नकतन हाइड्रो प्रोजेक्ट है वो आपके पास जो है तोश स्ट्रीम पे बना हुआ एक हाइड्रो प्रोजेक्ट है, तोश स्ट्रीम पे। तो ये कहाँ पे है? डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में, ये आप ध्यान रखेंगे इस बात का। आगे बात करेंगे किशाऊ मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट। देखिए किशाऊ मल्टीपर्पज़ प्रोजेक्ट जो है वो टॉन्स नदी पे है और ये आपके पास जो है वो उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के बॉर्डर पे बना हुआ हाइड्रो प्रोजेक्ट है। तो ये आपने अभी ध्यान रखना है कि यहाँ पे भी इन सब के ऊपर कहीं ना कहीं अभी काम चल रहा है। 660 मेगावाट का हाइड्रो प्रोजेक्ट है। तो इन सब का आपने ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं सोलर प्रोजेक्ट्स की। देखिए सोलर प्रोजेक्ट की हम बात करते हैं तो Himachal Pradesh power corporation limited has set up 5 megawatt Beradol solar power project. ये आपसे पूछा जा सकता है कि कितनी इसकी पोटेंशियल है और ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। So that is district in district Bilaspur. ये प्रोजेक्ट जो है वो डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में है और near the Shri Naina Devi shrine. और कौन से ऑपरेट करते हैं? HPPCL। तो this is the first solar power project in Himachal Pradesh which is built in the government sector. बाकी और भी कुछ जो है वो सोलर पावर प्लांट सेटअप किए गए हैं कुछ और जगहों पे भी, जैसे कि आपके पास अगलोर है, वहाँ पे भी बात हो रही है 10 मेगावाट सोलर पावर प्रोजेक्ट की। और जाहू में भी इंस्टॉल किया गया है। जाहू जो कि आपका जो है वो सिर खड्ड के नदी नदी के किनारे जो है बसा हुआ एक टाउन है हमीरपुर में, तो वहाँ पे भी सोलर पावर प्लांट जो है अभी रिसेंटली सेटअप किया गया है। तो ऐसे और भी पावर प्लांट सेटअप किए गए हैं और काम चल रहा है। और हिम ऊर्जा जो है बहुत ही इफेक्टिव रोल प्ले करता है जितने भी हमारे आ, ये हमारे हिमाचल प्रदेश की एजेंसी है जो कि और हमारे रिन्यूएबल रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी के ऊपर जो है वो ज़्यादा काम कर रही है हिम ऊर्जा। तो इसका भी आपने एक बार अच्छे से पढ़ लेना है हिम ऊर्जा के बारे में कि हिम ऊर्जा के क्या क्या काम कर रही है, क्योंकि हिम ऊर्जा के बारे में भी चीज़ें जो है वो पूछी जा सकती हैं। सो इन सब बातों का, इन सब फैक्ट्स का आपने जो है वो ध्यान रखना है। अभी HPPCL has generated this and this sixteen point nine seven mega unit of electricity from the project and revenue generated by sale of the power till 31st of December 2020 that is 6.45 crore. तो ये इस प्रोजेक्ट के बारे में मेनली यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है। सो, इन सब फैक्ट का आपने ध्यान रखना है। किसी तरह का डाउट आपको लगता है तो आप मुझे डाउट बताइए। और इसके बाद हम जो नेक्स्ट चैप्टर जो है वो इकोनॉमिक सर्वे का जल्दी कवर करेंगे। So till then thank you so much, take care.